हलो प्रेंट्स मैं आपका वेल्कम करता हूँ मेरे चैनल में तो आज हम लोग देखेंगे कि अगर आप कोई मान में कोई प्रोजेक्ट बना रहे हैं और आपकी जो API है वो Node.js में बनी है और आपका जो frontend है वो react पे है तो हम लोग कुछ record, single record सर्च करेंगे उसको model box या pop-up box बोल सकते हैं उसमें हम लोग show कराएंगे तो पहले तो मैं आपको API बता देता हूँ कि actually database जो है मेरा MySQL का है आप चाहे तो MongoDB भी यूज़ कर सकते हूँ तो मेरा पहले हम लोग देखेंगे कि यह actually काम कैसे करता है तो यहां पर कुछ records आपको दिख रहे होंगे ठीक है तो 6-7-8 record है यह आपर तो हम लोग चलिए इनको search करेंगे तो पहले मैं डाल देता हूं अन्लू डाल देता हूं तो उससे related जो भी data है वो मुझे यहां देख जिस नाम में ANU हवा उसने उसको यहां पर search करा के दे दिया तो यह दो लोग का record उसको यहां पर मिल चुका है तो यहां पर उसकी image है तो यह जो image भी आपको दिख रही है यह node जैसे मैंने यहां पर लगाया मतलब show कराया है तो हम लोग देखेंगे कि इसका API node.js में कैसे ब पद्रित का गया तो model box में हम लोग कैसे data show कराया है वो मैं आपको चलो बता देता हूँ तो पहले हम लोग इसका backend का API देखेंगे node.js में जो बना के मैंने रखी है तो यहां पर चलते है node.js में node.js में already मेरा code खुला है चलो मैं इसको बंद कर देता हूँ एक ही करके हम Express.js और जो CORS है इसको import करा है क्योंकि अगर यह CORS हम लोग import नहीं करते हैं तो actually यह हम लोग error पाएंगे इस तरह हो ला ठीक है जब आप node का API हिट करोगे तो आपको यह error मिलेगा आपको कहां पर आपके react app में मिलेगा जब आप inspect element करोगे तो यह error फिकने लगेगा तो इस तरह से आएगा कि has been blocked by course policy तो इसलिए मैंने कोर्स को यहाँ पर enable करके मतलब यहाँ पर import कर रहा कि उसको यूज करोगे ठीक है app.use course तो वह error हमें नहीं आएगा और यह मैरा port है फिर जो भी यहाँ पर json format हम लोग use करेंगे json में हमें data मिलने वाला है तो यह get के लिए API रहेगी यहाँ पर फिलाल यह testing के लिए है कि hello world हम लोग paint करके देखते हैं कि node.js में हमारा code चल रहा है नहीं चल रहा है और यहाँ पर route को यहाँ पर import कर रहा है उसका variable बना लिया ठीक है और यहाँ पर pass कर दिया ठीक है और यह जो देख रहे है app.use यह है actually हमारे URL इसको हम लोग हिट करेंगे कहां से react में तो हम लोग को ठीक है उसको हिट करेंगे तो get वाला जो हमें get करने पर पूरा का पूरा लिस्ट मिल जाएगी जो कि आपको यहाँ पर यह दिख रहे है ठीक है यह लिस्ट और उसके बाद हम लोग search employee करेंगे या search record करेंगे तो उसके बाद हमें search वाली API के तुर पूरा single या double data जो भी हम search करते हैं वो मिल जाती है तो यह है हमारी index file तो हम लोग src में चलते हैं और पहले config में जाते हैं config में आपको दिख रहोगा है यहाँ पर connection में setup किया है जो PHP में हम लोग करते हैं वही same connection यहाँ भी setup किया है वैसे ही ठीक है अब चलते है node models में कुछ node only model में काफी सारे models जो ह हम लोग यह पूरा project चड़ाएंगे तो यह node model को ignore कर देगा ठीक है इसको वह उपर नहीं बेशता चलो तो यहाँ पर routes पर आते routes में employee.route.js नमका एक file बना है इसमें आपको दिख रहे express में ने import कर रहे और यहाँ पर यह जो employee controller का object बना के variable save का लिया है और यहाँ पर यह जो route दिख रहे है आपको router या route जो भी बोलीजे get all employee तो get all employee हमको इस तरह से मिल जाएगा और जब हम लोग कोई नाम search करेंगे तो हमको इस तरह से मिलेगा search record फिर यह first name मतला आप जो भी name यहाँ पर डाल रहे हो जो भी आप नाम डालोगी बलजित है या एंथोनी है अन्नु है जो भी है वो यहाँ पर आएगा ठीक है यहाँ पर आएगा उसके बाद का यह फिर च search के लिए एक function है और यह get all list के लिए function है get all list मेरा कहने का मतला भी यह पूरी जिल डिस्ट आपको मिल रहे है ठीक है और बटन दब आने पर यह जो data मिल रहे है वो मेरा यहाँ पर है इस पर आएगा और वो जो पूरी list ही हो यहाँ पर आगी तो चलके देख रहे थे get employee by name इस तरह से यह work कर रहे है controller तो controller में हम लोग जो भी parameter आएगा first name उसको पास करने यहाँ पर model में ठीक है तो यहाँ पर आपको दिख रहे होगा model में यहाँ यहाँ पर variable अगर बना के हम लोग ने get all employee और get employee by name को query के थूरू जितना भी result है हमें मिल जाएगा ठीक है तो यह single data क मतलब हम लोग search कर रहे है तो उसमें बल्जीत नाम के दो लोग भी हो सकते है तीन लोग भी हो सकते है ठीक है या जैसे अन्नू हमने search किया तो अन्नू जिसके नाम में अन्नू था वह यहाँ पर search हो कर आ गया है यह तो वह actually इस तरह से काम कर रहा है तो उससे match होता record होगा वह search करके देगा या 2 हो 1 हो 4 हो 5 हो जितना भी और यह मेरा जो function यह वो किसके लिए है वो है get all data के लिए तो यह अपना हो गया note का part API का part अगर आप बहुत अगर आप फ्रेशर हो तो आपको साय से नहीं समझ में आगा बट अगर आपको note का थोड़ा नहीं नहीं समझ में आजाएगा और इसका core में दे दूँगा आप वहां से डाउनलोड कर लिए चलते है रियक के पार्ट पे रियक का पार्ट मेरा यहाँ पर है इसको minimize कर देता हूँ तो अब अब उप्रेकर कर सकते हैं या इंपोर्ट भी कर सकते हैं इसका सीडियल लिंक भी यूज कर सकते हैं या आपको पर डिपेंट करते हैं अब हम लोग src में चलते हैं इसको फिलाल बन कर देते हैं तो मेरे बाद एक फाइल है search imply यह फाइल भी थी पर हमें इसकी नेट नहीं बन कर देते है तो एक यह फाइल दिख रहे होगी आपको तो यहां पर आपको दिख रहा होगा मैंने axios यूज किया है जो की यह पूरा का पूरा जो मैरा लिस्ट है वो मुझे रिटन कर रहा है ओके यह मैंने क्यों बिलिट कर दी इसको रहने ही देता हूं क्योंकि एरर फेक रहे है साथ मैंने कहीं कॉल कियो कि इसले तो यह जो रूट करके दे रहा है ठीक है इसको मैं यहां पर यूज एफेक में डाल दिया जैसे कि मेरा जैसे पेज़ लोड होगा वो सारे का सारे डिटन नोड जेस से लेते आएगा तो जो मैंने आपको लिंक बताया था कि यहां यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यूज कर रहा है तो यहां पर यहां पर यूज कर रहा है तो यह रूट होता है इसको हम लोग रूड बोलते हैं ठीक है लोड से कर यह होगा मेरा सर्चаров इंप्लोई के लिए के लिए यहां पर मैं सर्च मेंने पर यूज करों फिर ऑई मैंने minha 웃ocon काड़ेẹ यही अ Ohh और यहां पर में उजए फिर मेरा Cars रेक्वर्ड we विए तक सर्च रेकॉर्ड और फर्स्ट नेम सोट यहां पर तरद रहें उसके डूस्ट स्टेड में ले लिया है और उसकी उसको मौडल बोक्स यहां पर मैंने नीच इस स्टेबल बॉक्स अटमें और ने टेबल डेटा शो करा दिया जो कि आपको यहां पे दिख़ रहे तो इस तरह से यह वर्क कर रहे तो काफी सिंपल है यह मोडल बॉक्स में हमें डेटा आघ्री और तो कराना है तो अगर आपका रिएक्ट और नोड में आप बैसिक मतलब फ्रेशर नहीं हो आपको वीडियो देखने के लिए आपको दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद